इस सेफटी फिल्म का मुक्षिव देश आपकी नीजी सुरक्षा और आसपास के बातवरन की देखभाल है। आप जो भी काम क्यों न करते हो, खुद की सुरक्षा हमेशा पहले आती है। फिर चाहे आप डॉक्टर, इंजिनियर, कारखाने में काम करने वाले कोई मजदूर ही क्यों न हो, अपनी सुरक्षा का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। नहीं तो नतीजा गंभीर हो सकता है। और इसका असर सिफ हम पर ही नहीं, हमारे परिवार पर भी पड़ेगा। तो आईए जानते हैं अपने प्रोजेक्ट से जुड़े विभिन्न खत्रों और उनके बचाव के उपायों के बारे में और इनके सही इस्तमाल के नियम निर्देश कुछ इस प्रकार है। काम करते वक्त सेफटी शूस पहनने से आपको चलने में आसानी होगी और आपके पैर सुरक्षित रहेंगे। साइट पर हमेशा सेफटी हेलमेट जरूर पहने। इससे उपर से गिरने वाली बस्तु से आपका बचाव होगा। काम के दोरान रिफ्लेक्टिव जैकेट हमेशा पहननी चाहिए। ताकि आपको दूर से ही देखा जा सके और आपको किसी हाथसे के पहले ही आगा किया जा सके। ग्राइंडिंग मशीन, कटिंग मशीन या गैस कटिंग मशीन पर काम करते वक्त सेफटी ग्लासस पहनना ना भूलें। ये आपकी आँखो को सुरक्षित रखते हैं। अपने हाथों को छोटी मोटी चोट से बचाने के लिए हैंड ग्लब्स का ज़रूर इस्तमाल करें। मशीन का प्रयोग करते वक्त या फिर जहां कहीं तेज आवाज आती हो, वहां अपने कानों की सुरक्षा के लिए इयर प्लग्स का इस्तमाल किया जा सकता है। उंचाई पर काम करना, उंची जगह काम करते समय, सेफटी हारनस या सेफटी बेल्ट पहनना अनिवार्य है। क्योंकि उंचाई पर दुरघटना जानलेवा हो सकती है। किसी उंची जगह चड़ते वक्त केवल सुरक्षित सीडी का ही इस्तमाल करें। और ध्यान रहे, चड़ते वक्त या तो सीडी को आपके सहकर्मी ने मजबूती से पकड़ रखा हो, या फिर वो रस्ती या तार से बंधी हों। किसी भी बॉक्स, ड्रम, आधी असुरक्ष चीजों पर ना चड़ें। उँचाई पर काम करते समय अपने टूल्स लापरवाही से ना रखें। क्योंकि इनके गलती से नीचे गिरने से आते जाते सहकर्मियों को चोट लग सकती है। वेल्डिंग सुरक्षा वेल्डिंग करते समय, वेल्डिंग हेलमेट और दस्तानों को ज़रूर पहने। आनी जाने के रास्ते पर वेल्डिंग का काम न करें। और रास्ते को हमेशा साफ और सुरक्षित रखें। ध्यान रहे, अगर आप उचाई पर वेल्डिंग कर रहे हों, तो नीचे सीमाक शेत्र निर्धारित करें और उचित साइन बोर का इस्तमाल करें। वेल्डिंग मशीन के होल्डर्स, लीज, क्लैंप्स और ग्राउंडिंग को इस्तमाल से पहले जांच लें। सभी वेल्डिंग मशीनों के कनेक्शन में ELCB का इस्तमाल ज़रूरी है। इससे आपको पूर्ण सुरक्षा मिलती है। वेल्डिंग करते समय निकास पास के एक्विप्मेंट की सुरक्षा के लिए उसे ठीक से ढख कर रखें। ज्वलेंशील वस्तों जिनमें आग पकडने का खत्रा हो जैसे पेट्रोल, डीजल, गैस सिलिंडर, इत्यादी के नस्दीक वेल्डिंग कभी न करें। गैस कटिंग सुरक्षा गैस कटिंग करते समय बहुत सावधानी से सभी बताई गई बाते और लगाए गई सेफटी साइन्स का पालन करें। कभी भी गैस कटिंग गीली और बन जगों पर ना करें। हमेशा खोली और हवादार जगह का ही चायन करें। ताकि आपको सास लेने में भी आसानी रहे और आसपास के एक्विप्मेंट को भी नुकसान न पहुचे। गैस सिलिंडर को कभी भी जमीन पर रोल न करें। इस्तमाल के समय सिलिंडर को निर्धारित ट्रॉली में सीधा खड़ा रखें और कारे के बार गैस नौजल बंद करना न भूलें। अपनी कटिंग टॉच, गैस रेगुलेटर्स और गैस पाइप की अच्छी तरह से जाच कर लें। और सुनिश्चित कर ले कि ये कहीं से कटी-फटी या लूज ना हो। सही पहचान के लिए होजस और अक्सेसरीज को निर्धारित रंग दिये गए हैं। ऑक्सिजन के लिए नीला और असिटलीन को लाल रंग दिया गया है। ध्यान रहे कारी शुरू करने से पहले अक्सिजन और असिटलीन प्रशर अज़स्टिंग नॉब जीरो पे हो। पहले असिटलीन टॉर्च वाल्ब खोलें और उचित स्पार्क लाइटर से ही जलाएं। माचिस या सिगरेट का इस्तमाल कभी न करें। इसे काला धुआ छटने तक अज़स्ट करें और उसके बाद ही ऑक्सिजन वाल्ब खोलें और उचित लौपर सेट करके ही इस्तमाल करें। ध्यान रहे कहीं से भी कोई गैस का रिसाव न हो रहा हो। कारे खत्म होने से पहले असेटलीन वाल्ब बंद करें और उसके बाद ऑक्सिजन वाल्ब बंद करें। इससे बैकफायर की संभावना से आपका बचाव होगा। गैस वॉल्व बंद करने के बाद टॉच वॉल्व को भी अच्छे तरह से बंद करने गैस कटिंग करते समय भी पानी या रेच से भरी बाल्टी पास रखना अनिबार्य है। भारी भार उठाने की सुरक्षा, EOT क्रेन या मोबाइल क्रेन या फिर इस प्रकार के किसी भी उपकरण से भारी सामान उठाते हुए कृप्या इन बातों का ध्यान रखें और उनका पालन करें। भार के आकार, वजन और गुरुत्वाकर्शिन केंद्र को ध्यान में रखते हुए उचित शम्ता के स्लिंग का इस्तमाल करें। और ये भी सुनिश्चित करें कि स्लिंग का इस्तमाल सही एंगल से किया जाए। भार उठाते वग ध्यान रहे कि भार संतुलित तरीके से उठ रहा हो और उसके फिसल कर गिरने की कोई गुंजाइश न हो। जहां काम हो रहा हो वहां हमेशा नजर रखें। क्रेन के रास्ते में कोई रुकावट न हो और भार के नीचे कभी न चलें। ऑपरेटर को केवल एक ही आदमी निर्देश दें। बाकी लोग अपने निर्धारित स्थान से ही निग्रानी रखें। जरूरत पढ़ने पर तुरंत उसकी सूचना निर्देश देने वाली ब् जैसे आग लगने की स्तिथी में पानी या रेत डाल कर उसे बुझाएं। फायर एक्स्ट्विंगुशर और अलाम को कवर ना करें। और ऐसी जगह रखें जहां जरूरत पढ़ने पर आसानी से दिखाई दे सके। आग लगने की स्तिथी में किसी भी ज्वलनशील पदार् प्लास्टिक घटना स्तल से तुरंथ हटा दें। यदि कोई दुरघटना हो या आपको संपत्ती के नुकसान की जानकारी मिले तो आप तुरंथ अपने सुरक्षा अधिकारी को इसकी सूचना दें। विद्युत सुरक्षा अच्छी गुनवत्ता वाले मेटल टॉप सॉक काम खत्म होने पर फ्रेंच को उचित तरह से बंद करें। फॉल प्रोटेक्शन ऐसी जगह जहां गिरने की संभावना हो उस जगह फर्ष के खुले हिस्से की उचित तरीके से प्रेंसिंग करें। सुरक्षित प्रवेश उपर नीचे चड़ने उतरने के लिए बनाए गए सुरक्षित रास्तों का ही प्रयोग करें। ग्रहव्यवस्ता, काम खत्म होने के बाद ध्यान दे कि आपने सारा सामान ठीक से उसकी निर्धारिज जगह पर सुरक्षित रख दिया है। और हाँ, स्वच्चता पर विशेश ध्यान दें, कारिक्षेत्र पर गंदगी ना फ् इससे आपको खुद को ही नहीं, दूसरों को भी हानी पहुँच सकती है। साइट पर काम करते समय या मशीन चलाते वक्त मुबाइल फोन का उप्योग ना करें, क्योंकि साबधानी हटी, दुरघट ना घटी।